नमस्कार, क्विक न्यूज प्रोग्राम में आपका स्वागत है। मैं हूं विरत दुबे। आइए जानकारी लेते हैं कि क्यों सरकार ने GHI को गंभीर कार्यप्रणाली से ग्रस्त बताया है। हाल ही में वैश्विक भुखमरी सूचकांक यानी global hunger index जारी किया गया, जिसमें भारत को 121 देशों में 107वें स्थान पर रखा गया है। इस सूचकांक के अनुसार भारत अपने पड़ोसी देशों Sri Lanka, Nepal, Bangladesh और Pakistan से भी पीछे है। इस रिपोर्ट को कंसर्न वर्ल्ड वाइड और वेल्ट हंगर हिल्फे, जो कि क्रमशः आयरलैंड और जर्मनी के गैर सरकारी संगठन हैं, के द्वारा जारी किया गया है। महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने इसे वैश्विक पटल पर भारत की छवि को खराब करने वाला बताया है। इस सूचकांक पर अपनी आपत्ति व्यक्त करते हुए कहा कि हर साल गलत सूचना फैलाना वैश्विक भुखमरी सूचकांक का एक विशिष्ट उद्देश्य बन गया है। इस रिपोर्ट में विशेष रूप से कोविड महामारी के दौरान देश की आबादी के लिए खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए सरकार द्वारा किए गए प्रयासों को भी नजरअंदाज किया गया है। मंत्रालय इस बात का भी जिक्र करता है कि मुख्य रूप से बच्चों के स्वास्थ्य संकेतकों के आधार पर भूख की गणना करना न तो वैज्ञानिक है न ही तर्कसंगत। आपको बता दें कि सूचकांक की गणना चार संकेतकों के आधार पर की जाती है, जिसमें से तीन बच्चों के स्वास्थ्य से संबंधित हैं। इनमें under nourishment, child wasting, child stunting और चाइल्ड मोर्टेलिटी शामिल है। वैश्विक भुखमरी सूचकांक का मापन जीरो से सौ के स्केल पर किया जाता है। इसमें जीरो सबसे बेहतर तो सौ सबसे ज्यादा खराब स्कोर होता है। आपको बता दें कि जुलाई 2022 में एफ आई ई एस यानी खाद्य असुरक्षा अनुभव स्केल सर्वेक्षण मॉड्यूल डेटा के आधार पर ऐसे अनुमानों का उपयोग नहीं करने से संबंधित मुद्दे को एफ ए ओ में उठाया गया था। इस तरह की रिपोर्ट में एक ओपिनियन पोल कराया जाता है, जिसमें कुछ प्रश्नों को सीमित लोगों से पूछा जाता है। इस रिपोर्ट की आलोचना करते हुए मंत्रालय ने सरकार के द्वारा खाद्य सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए किए गए उपायों पर चर्चा की। भारत में विश्व का सबसे बड़ा खाद्य सुरक्षा कार्यक्रम चल रहा है, जो कोविड नाइन्टीन के समय से भी जारी रहा। इसके अलावा चौदह लाख आंगनबाड़ियों द्वारा पूरक पोषाहार का वितरण और प्रधानमंत्री मातृवंदना योजना द्वारा बच्चे के जन्म के समय और बाद में पारिश्रमिक सहायता एवं पौष्टिक भोजन के लिए पाँच हजार रुपए सहायता आदि जैसे प्रयास शामिल हैं।